हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? होप सो आप सब लोग अच्छे होंगे। आज आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेके आई हूँ, जो कि मुझे लग रहा है स्कूल लाइफ में अगर आप बात करें कि स्कूल्स के स्टूडेंट्स जो हैं या आपको कॉलेज लाइफ में या आपको उसके बाद भी इसकी जो है बहुत ज़रूरत पड़ती है। तो टॉपिक जो आज का है वो है tense. tense आपको पता है कि कितने तरह के होते हैं? तीन तरह के, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं प्रेजेंट की, तो प्रेजेंट होता है वर्तमान समय जो अभी चल रहा है, ठीक है। पास्ट होता है भूतकाल, तो प्रेजेंट tense को हम लोग बोलते हैं काल हिंदी में। पास्ट हो गया, पास्ट tense हो गया भूतकाल, जो कि पास्ट हो चुका है, जो पहले हो चुका है समय, उसको पास्ट बोलते हैं। और फ्यूचर क्या होता है, जो आने वाला टाइम होता है, उसको हम फ्यूचर में काउंट करते हैं। अब presenttense जो है वो है चार तरह का, सिंपल प्रेजेंट, ठीक है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस, प्रेजेंट परफेक्ट और प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस। इसका एक चार्ट बना के मैंने आपको इसलिए शो किया है ताकि ये आपके लिए बहुत आसान हो जाए इसको रिवाइज़ करना। तो सबसे पहले हम देखते हैं सिंपल प्रेजेंट। सिंपल प्रेजेंट में आपके पास क्या आता है, verb, subject, is am are, ठीक है। जैसे क्या, जैसे कि क्या, अगर हमें एक सेंटेंस बनाना होगा सिंपल प्रेजेंट में, हम कैसे सब्जेक्ट बनाएंगे, वर्ब क्या है, ही, अगेन ही के साथ क्या आएगा, इज आएगा ना, ही इज, सॉरी हाँ, इज एम आर यहाँ नहीं आएगा, ये गलत लिख रखा है इन्होंने, केवल आएगा वर्ब और सब्जेक्ट एस, ठीक है। तो आएगा ही गोज, ठीक है, एस और ई एस आता है, ही गोज। और जैसे हम कुछ और लिखेंगे अगर हम, तो ही राइट्स, ठीक है। वैसे अगर हम बात करें प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस की, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में इज एम आर, वर्ब और I N G आता है। जैसे कि I am, आई के साथ आपको पता है एम आएगा, I am writing, ठीक है। या फिर आएगा ही के साथ इज आएगा, ही is singing, ठीक है। ये हो गया आपका प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस। प्रेजेंट परफेक्ट की अगर हम बात करें अब, इसमें हैड हैव आएगा और थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब की, मतलब वर्ब का थर्ड फॉर्म, जैसे राइट का रोट रिटन, थर्ड फॉर्म हो गई रिटन। तो इसका जो सेंटेंस है वो आप बता के बना के बताइए, रिटन में आ, आ, लिखने में ही बता बना दीजिए। जैसे मैंने थर्ड फॉर्म आपको बता दी, राइट का रिटन है, तो she has written आएगा कि she have written आएगा, वो आप कमेंट करके बताइए क्या आएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका आया परफेक्ट कॉन्टिन्यूस, इसमें हैज़ हैव बीन आएगा और थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब आएगा। हम राइट वाला ही लेते हैं, he has been writing, okay.
फिर अगर हम बात करते हैं पास्ट की, तो सिंपल पास्ट जो है हमारा, सिंपल पास्ट वो यहाँ लिख रखा है सेकेंड फॉर्म ऑफ वर्ब, मतलब ही रोट, ठीक है। कॉन्टिन्यूस, अगर पास्ट कॉन्टिन्यूस की बात करें, ही वॉज राइटिंग, ठीक है, वॉज आएगा। पास्ट परफेक्ट की अगर हम बात करें, पास्ट परफेक्ट की, उसमें आएगा he had written, third form of a verb, ठीक है। परफेक्ट कॉन्टिन्यूस की बात करें, ही हैड बीन राइटिंग, ठीक है। तो ये आपके पास एक चार्ट है जो, जो आपको मतलब याद रखने के लिए कैसे जो है लिखा जाता है सेंटेंस को। सिंपल फ्यूचर की अगर हम बात करें, सिंपल फ्यूचर में आपका आएगा will, he will write, okay, verb की फर्स्ट फॉर्म आएगी। कॉन्टिन्यूस की बात करें, ही, ही विल बी राइटिंग, क्योंकि आई एन जी आएगा। परफेक्ट की बात करें, फ्यूचर परफेक्ट की, तो he will have, third form क्या है, written, okay. Perf-, uh, future perfect continuous की अगर हम बात करें, he will have been writing, okay. अभी यहाँ पे मैं लेके आई हूँ presenttense, ठीक है। अभी हम इसको सेपरेटली पढ़ेंगे। presenttense के पार्ट जो हैं, जैसे सिंपल प्रेजेंट मैंने आपको बताया, सिंपल प्रेजेंट में आपका क्या था, सब्जेक्ट वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो एग्जाम्पल क्या है सिंपल प्रेजेंट की, आई गो, मतलब मैं जा रहा हूँ, वर्ब का first form he goes, S और ई एस आएगा, आपको पता था साथ में। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस की अगर हम बात करें, subject is am are, verb के साथ आई एन जी आएगा, ऑब्जेक्ट आएगा। आई एम, सॉरी कहाँ गया, एम, आई एम गोइंग, ठीक है, शी इज गोइंग हो गया। अब हम प्रेजेंट परफेक्ट की बात करें तो उसमें आएगा subject plus has have plus third form of verb, they have gone, she has gone. Perfect continuous की अगर हम बात करते हैं, subject has have been plus verb के साथ आई एन जी आएगा, they have been going, she has been going, ठीक है। तो ये एक और चार्ट है आपका जो कि आपका presenttense के लिए है, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारे पास चार्ट है वो है आपका पास्ट tense के लिए। सबसे पहले हम देखते हैं सिंपल पास्ट या पास्ट इंडेफिनेट का, उसमें सब्जेक्ट वर्ब का सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट आएगा। आई वेंट, ठीक है, क्योंकि सेकंड वर्ब का सेकंड फॉर्म आना है, यहाँ पे लिख रखा है he went, okay. Past continuous में अगर हम देखें वॉज वर आएगा, वर्ब के साथ आई एन जी आएगा, I was going, you were going, okay. Past perfect में आपका थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब आएगा, उसके साथ हैड आएगा, they had gone, she had gone, ठीक है। पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस की अगर हम बात करें उसमें subject had plus been plus I N G आएगा। आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है कि कहीं पे भी अगर कॉन्टिन्यूस वर्ड आ रहा है, चाहे वो पास्ट में आ रहा है, प्रेजेंट में आ रहा है, फ्यूचर में आ रहा है, वहाँ आपको आई एन जी ज़रूर मिलेगा, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना है।
तो they had been going, she had been going, ये था आपका पास्ट। अब हम आते हैं फ्यूचर tense पे। फ्यूचर tense पे जो है सिंपल फ्यूचर में आपका आएगा विल। फ्यूचर में आपने ये चीज़ देखनी कि विल जहाँ होगा वो फ्यूचर होगा। विल में आपका क्या है, I will go, he will go, ठीक है। कॉन्टिन्यूस में आपको जैसे मैंने बोला I N G आएगा, I will be going, you will be going. Future perfect में आपका will have third form of verb. अब एक चीज़ और है, they will have gone, she will have gone. Future perfect continuous की हम बात करें, will have been, they will have been going, she will have been going. Okay, तो मैंने आपको क्या क्या चीज़ें बताई हैं। सबसे पहले बात मैं आपको बताती हूँ कॉन्टिन्यूस। जहाँ पे भी वर्ड कॉन्टिन्यूस लिखा हुआ होगा, चाहे वो पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर है, वहाँ पे आपको I N G मिलेगा। मतलब कहीं I N G है तो उसका मतलब सबसे पहले वो कॉन्टिन्यूस tense है। अब वो कौन सा कॉन्टिन्यूस है, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर, वो आपको उसके बाद देखना है। कहीं पे भी विल लिखा हुआ होगा, कहीं पे भी विल लिखा हुआ होगा, इसका मतलब वो फ्यूचर है, ठीक है। अब हम देखें कहीं पे भी थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब लिखी हुई होगी है ना, तो वो परफेक्ट है, ठीक है। अब वो अगर उसके साथ विल भी लिखा हुआ होगा, विल, तो मतलब वो फ्यूचर परफेक्ट है। अगर उसके साथ इज एम आर होगा तो मतलब वो प्रेजेंट है, और जैसे हैज़ हैड होगा, हैड होगा तो वो पास्ट है। ये कुछ चीज़ें हैं जहाँ से आप इनको जो है अच्छे से देख सकते हो। बाकी टेबल के थ्रू आप बहुत आसानी से इसको पढ़ पाओगे, याद कर पाओगे। तो ऐसी वीडियोस अगर आप और भी चाहते हैं चैनल पे अपलोड हों तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।